हलो गाइस, विल्कम टू मैं चैनल, लव अलवेस आज मैं बोलने जारे हूँ एक रोमेंटिक फैंटेसी ड्रामा का कहानी एक फेमस साइन्टीज लोडा हूँ नाम की बहुत साल से रोबोट बनाने की कोशिस कर रही थी बहुत बार कोशिस करने के बाद आखिर में एक AI रोबोट बनाती है जिसका मॉडेल वो अपने बेटे के तरह बनाती है और नाम भी अपने बेटे का नाम ही रखती है, नाम सीना और फाइनल रोबोट का नाम रखता है नाम सीना 3 और रोबोट को बनाने के बाद वो रोने लगती है क्योंकि वो अपने बेटे को बहुत मिस्स करती थी इसी तरह से एक साल गुजर जाती है 1997 सियूल पहले का कहानी साइन्टीज लौरा जो अपने बेटे के तरह एक रोबोट बनाय थी उसका जो इनसानी बेटा था वो उस रोबोट को देखके गुस्सा हो गया था क्योंकि सब उस रोबोट का तारिफ कर रहा था और वो उसके तरह ही दिखता था फिर एक दिन बहुत सारा लोग आया और नामसिना को उसका माज से छीन के ले गया फिर उन में से एक जन बोले कि उनका हस्बन का देथ हो गया जो नाम सिना का पापा था वो स्विसाइड किये है ये सब जानके साइंटिज लोडा बहुत दुखी हो गई थी और उसका पापा और अपने बेटे का मिस्ट कर रही थी एक्चिली सिना को उसका दादा जी के लोगी उठा के ले गए थे फिर लोडा जब सिना को लेने गई फिर सिना लोडा को बोली कि उसके साथ वो नहीं रहेगा वो अपने दादा जी के साथ ही रहेगा वहां पे फिर सिना गुसे से बोले कि उसका पापा लोड़ा के बज़े से मर गए इस सब के कारण था कि सिना का दादा जी सिना को धम्र की दिया था कि अगर वो उसके माँ से ये सब नहीं कहेगा तो उसके माँ को चोट पहुचाएगा उसके बाद दादाजी के लोग बोलते हैं कि अगर वो सिना को छोड़ के अगर नहीं गई तो सिना को भी चोड़ पहुचा सकता है क्योंकि उसका दादाजी साइंटीज लोडा को पसंद नहीं करता था इसलिए लोडा को उसका बेटे को छोड़ के जाना पड़ा और वो बेटे का याद में रोती थी और इसलिए वो रोबोट बनाई जो विल्कुल उसके बेटे के दरा दिखता था देखते देखते 2006 हो गया साइन्टीज लोरा तर चेक रिफाफ्लिक में रहती थी और वहाँ पर नामसीना का छोटा एज से बड़ा एज तक बनाने लगी बड़ा एज का नामसीना पार्ट 3 नाम रखा गया जब साइन्टीज लोरा रो रही थी नामसीना उसको हग कर रहे था विकाज ये रूल था उनका कि अगर कोई इंसान रोए तो रोबोट हग करती है इसी तरह से बहुत दिन पाढ़ हो गया और लोरा का इंसान बेटा भी बड़ा हो गया इसके बाद सिव 2018 साल है कॉंग सुभूम नाम का एक लड़की जो की एक मेक्स मार्सल आर्स का फाइटर थी एक कमपेटिशन में इंज्यूरी के कारण के उस स्पोर्स को क्वीद कर दिया थी फिर वो एक सिकुर्टी बाडिगाट का काम करती थी और वो नामसीना का इस बाडिगाट थी फिर वहाँ पे एक डेविद नाम का लड़का साइन्टीज लोड़ा को पसंद करता है दूसरी तरह असली नामसीना जो इंसान नामसीना था वो भी रिफाग्लिफ में पहुँच गया क्रेज रिफाग्लिफ का एक मार्केट में लोड़ा डेविद और वो रोबोट नामसीना गुम रहा था और किस्मत से इंसान नामसीना भी वहाँ पहुच गया था लेकिन वह अभी तक रोबोट नामसीना से नहीं मिला था एक आदमी नामसिना को फॉलो कर रहा था इंसान नामसिना को मारने के लिए फिर वहाँ पे गुंते गुंते नामसिना और उसका रोबोट का आमना सामना होता है और वो इंसान नामसिना जब उस रोबोट के पास जाता है फिर एक कार आता है अचानक से और नाम सिना को मार के चला जाता है फिर नाम सिना कोमा में चला जाता है क्योंकि नाम सिना जो PK ग्रूप का इंडस्ट्री का वारिस था उसका माउस रोबोर्ट को भेज़ता है उसका जगा लेने के लिए उसका नाम रखने के लिए और जो इंसान नाम सिना जो कोमा में था उसका ख्यार रखता था फिर नाम सिना को देखने उसका एक दोस्ट जो जियंग हो ता वो आया जो नाम सिना का सेक्रेटरी भी था और एक बहुत अच्छा दोस्ट भी था फिर वो नामसिना को कुमा में देखके हैरान हो गया था क्योंकि उस रोबोट नामसिना को देखके वो चौक गया था वो आपे किसी को भी नहीं पता था कि नामसिना कुमा से कब ठीक होकर उठेगा उसका माँ लोड़ा बहुत परिशान रहती थी और रो रही थी और बहुत प्रे कर रही थी दूसरी तरफ कॉंशर बूंको फिर के व्रूप से सिक्रूरिटी के जो जॉब कर रही थी उससे निकाल दिया गया फिर वो दूसरा काम खोज रही थी और बहुत परिशान में थी जो इंसान नाम सिना को मारने का कोशिस कर रहा था एक्चुली वो PK ग्रूप का मालिक होना चाड़ा था क्योंकि नाम सिना उसका वारिस था इसलिए रोबोट नाम सिना वहां पर पहुँच गया था उसका नाम ख्यार रखने के लिए ताकि नाम सिना का उसका पत उसके आफिस में मिल सके उसके कमपनी से मिल सके फिर वो रोबोट नाम सिना PK ग्रूप जो था जो की एक कार कमपनी थी वो कार को प्रेजन कर रहा था तब भी अचानक वहां पर बहुत सारा लोग सवाल करने लगा था और रोबोट नाम सिना सोच रहा था कि कोई उसे पैचान ना ले कोई उसे ये जान ना सके कि वो एक इंसान नहीं रोबोट है दूसरी तरफ कॉंग सो वो एक प्रेस कंफरेंस में जाती है और वहां पर आग लग जाती है जिसका नाम है Are You Human Too?